नमस्कार, InKhabar में आपका स्वागत है। अंकिता हत्याकांड के आरोपी पुलकित आर्य के वनतारा रिजॉर्ट को लेकर एक एक कर नए खुलासे सामने आ रहे हैं। बता दें, वनंतरा रिजॉर्ट में अंकिता की हत्या से 10 दिन पहले ठहर चुके और हत्या के दिन से आगे की बुकिंग करने वाले छिहत्तर मेहमानों से भी एसआईटी ने पूछताछ की है। उनमें से कुछ लोगों के बयान मजिस्ट्रेट के सामने दर्ज किए गए हैं। वहीं एडीजी वी मुरुगेसन ने बताया कि उनमें से बहुत से वो लोग हैं जो पहले ठहर चुके हैं। कई लोगों ने आगे की बुकिंग कराई थी। दिल्ली के कुछ लोग भी यहां अक्टूबर के पहले सप्ताह में जन्मदिन की पार्टी करने आने वाले थे, उनसे भी पूछताछ की गई है। एडीजी ने कहा कि हत्या का मकसद साफ करने के लिए एसआईटी ने पर्याप्त सबूत जुटा लिए हैं। पूछताछ और सबूतों के मिलने के बाद यह साफ है कि अंकिता की हत्या एक सोची समझी साजिश थी। बता दें, अंकिता रिजॉर्ट का राज साफ करना चाहती थी। यही वजह है कि उसे पुलकित और उसके दोस्त समझाने के बहाने नहर के पास लेकर गई। अंकिता के नहीं मानने पर पुलकित आर्य और उसके दोस्त ने नहर में धक्का देकर उसकी हत्या कर दी। पुलकित ने झूठ बोला कि अंकिता ने उसका मोबाइल नहर में फेंक दिया था। वहीं आपको बता दें, पुलकित ने हत्या के अगले दिन अपना मोबाइल नहर में फेंका था। मोबाइल की तलाश अभी भी जारी है। बता दें, ankita bhandari के I card ने भी कई सवाल खड़े कर दिए हैं। इसमें अंकिता को फार्मेसी का कर्मचारी बताया गया है। पुलकित ने अंकिता को फार्मेसी में नौकरी दिलाने के बहाने उसको रिजॉर्ट में रखा था। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए InKhabar के साथ।
InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।